हेलो स्टुडेंट, वेलकम बेक टो माई चैनल आश्राव नॉलेज आट्स आज मैं आप लोगों को कुछ कॉम्पोनेंट का इंट्रोडक्शन देना चाहती हूँ जो भी आप लैब्स में यूज करते हैं जैसे कैपिसिटर हो गए, रजिस्टर हो गए, इंडक्टर हो गए, डायोड हो गए, माईक्रो, चिप्स हो गई, ट्रांजिस्टर हो गए ये सारे आपके क्या हैं, लेक्ट्रोनिक्स कॉम्पोनेंट हैं, जिनका यूज आप लैब में यूज करते हैं सारे उनके circuit component जो जो given है तो आप एक बार ये वीडियो देख लीजिए और आप लोगों को ये component के बारे में knowledge होना बहुत जरूर है जैसे ICs जो हम use कर रहे हैं जैसे digital में हम ICs use कर रहे हैं basic में हम transistor, diodes ये सारे use करेंगे तो ये सारे component के बारे में आप लोगों को जानकारी होनी चाहिए आप कहां किस component का use कर रहे हैं किस तरीके से use कर रहे हैं ये सब आप लोग को knowledge होना चाहिए तो ये मैं आपको एक जैसे simple सा एक ये register ले लिया register का reference है जैसे register में हमारा silver, gold, black, brown, red, orange, yellow, green, blue, wallet, grey ये सारे इनका क्या है हमारा reference seat मैंने यहां पर दिखा रिखी है और ये reference seat आप अच्छे से check कर लीजिए कैसे कैसे register work करता है कैसे इसका working principle है ये सारा thanks for watching student